अगर आपके घर में टी पाई टेबल या study table खराब होके उसे आप फेंकना चाह रहे हैं तो बिल्कुल ना फेंकिए। मेरी ये video को एक बार ज़रूर देख लीजिए कि उसका मैं कैसे makeover करने वाली हूँ। उस टेबल को एकदम हम नया लुक देने वाले हैं। तो प्लीज़ video को पूरा देखिए, बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर video पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए, ये टेबल मैं मल्टीपर्पज के लिए यूज़ करती थी। कभी मैं इसे study table बना लेती थी तो कभी इसका कोई यूज़ मैं कर लेती थी, पर ये पूरी तरीके से ख़राब हो चुकी थी, तो इसका makeover हम आज करने वाले हैं। तो सबसे पहले जो इसके किनारे में अच्छी तरीके से इसे क्लीन कर लूँगी। जो इसकी पट्टियाँ है वो भी निकल चुकी है, आधी ही बची है, तो उसे भी हम निकाल लेंगे। अगर ये ना निकले तो आप किसी कैंची का, चाकू की मदद ले सकते हो। तो देखिए पट्टी आराम से निकल जाएगी और इसे आप कहीं सेफ जगह पे रख दीजिए क्योंकि इसके ऊपर खीलें भी होती है। और जो मेरी टेबल के ऊपर का हिस्सा है थोड़ा सा फूल चुका है, लकड़ी थोड़ी सी यहाँ पे फूल चुकी है, तो मैं चाकू की मदद से इसे इवन कर लूँगी। जो खुरदरापन है उसे मैं थोड़ा सा हटा दूँगी। तो चलिए यहाँ पे मैंने क्लीन कर लिया है, जो भी सरफेस है उसे मैं यहाँ पे इवन कर चुकी हूँ। तो मैं साइड भी इसकी क्लीन कर दूंगी, जो भी खीले वगैरह हो उसे मैं इवन कर लूँगी। चाहे तो आप खीलों को निकाल सकते हो या चाहे तो चाकू की मदद से उसे दबा भी सकते हो। तो देखिए यहाँ पे मैं अच्छी तरीके से इसे इवन कर लेती हूँ। इससे क्या होगा, हमारा ऊपर का सरफेस बहुत ज़्यादा स्मूथ आएगा, बिल्कुल भी इसमें गड्ढे वगैरह नहीं नजर आएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक मंगाया है वॉलपेपर। वॉलपेपर बहुत ज़्यादा डिज़ाइन में आपको मिल जाएंगे, ये waterproof भी आपको मिल जाएंगे, नॉन waterproof भी आपको मिल जाएंगे। मैं आपको दोनों का ही लिंक आपको प्रोवाइड में कर दूंगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाके चेक करोगे, वहाँ पे आपको लिंक इसका मिल जाएगा। आपको जो भी डिज़ाइन आपको पसंद हो वहाँ से आप मंगा सकते हो। तो देखिए सबसे पहले आपको इसे ऊपर रख लेना है। तो ऐसे ही आपको इसे ऊपर रखने के बाद थोड़ा सा एज आपको छोड़ देना है, बिल्कुल भी किनारे से बिल्कुल कट ना करें। तो देखिए मैंने इतना इतना यहाँ पे छोड़ा है ताकि मैं नीचे से इसे फोल्ड कर सकूं। तो ऐसे ही आपको इसे कट कर लेना है साइड से। तो यहाँ पे मैं पहले इसे सेट कर लूँगी अच्छी तरीके से। फिर इसका जो कवर, वॉलपेपर का नीचे का जो कवर होता है उसे आपको निकाल देना है और इसे अच्छी तरीके से चिपका लेना है। यहाँ पे मैंने अपने पति की भी मदद ली थी। तो देखिए इसे आपको लगाने के लिए थोड़ा सा इवन आपको करके लगाना है। तो देखिए एक जन अगर नीचे से पेपर को खींचेंगे तो ऊपर से आपको थोड़ा सा प्लेन करते जाना है, नहीं तो थोड़ा सा यहाँ पे खुरदरा हो जाता है। तो ऐसे ही आपको लगा लेना है, किसी की भी मदद आप ले सकते हो घर में। तो देखिए फ्रेंड कितनी अच्छी तरीके से हमारी टेबल यहाँ पे नज़र आने लगी है। जो हम फेंकने वाले थे टेबल को, उसका कितना अच्छा makeover मैंने यहाँ पे कर लिया है। आगे आगे देखते रहिए, बहुत ज़्यादा अच्छा इसका सुंदर लुक आने वाला है। तो यहाँ पे देखिए साइड में भी मैं थोड़ा सा छोड़ के ही कट करूंगी ताकि यहाँ पे मैं इसे फोल्ड कर सकूं।
तो देखिए यहाँ पे मैंने फोल्ड इसे कर लिया है, बहुत अच्छी तरीके से ये फोल्ड भी हो गया है। जो आप किनारे पे फोल्ड करोगे वहाँ पे मैं एक टेक्निक आपके साथ शेयर करने वाली हूँ इसे फोल्ड करने के लिए। तो थोड़ा सा आपको यहाँ पे कट लगाना है बीच में, ताकि किनारे पे अच्छी तरीके से ये फिनिशिंग आ सके। अंदर की तरफ आपको एक फोल्ड कर लेना है, फिर ऊपर से आपको थोड़ा सा ये जो बचा है उससे आपको लगा लेना है। तो किनारे बहुत ज़्यादा इवन आपके नजर आएगी। तो अब तो हमने ऊपर लगा लिया है, अब बारी है साइड की। साइड लगाने के लिए आपको यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा आपको कट करना है। तो देखिए मैंने इतना इतना कट कर लिया है यहाँ पे, ताकि हम नीचे भी इसे फोल्ड कर सके। तो इसे आपको ऐसे ही कट कर लेना है। तो इसे आपको पहले इसे मेजर कर लेना है, आपको कैसे लगाना है। थोड़ा सा आपको ऊपर छोड़ के नीचे की तरफ आपको इसे लगा लेना है। तो देखिए ऐसे ही मैंने यहाँ पे लगा लिया है। आपके पास जो भी पुरानी टेबल हो, कुर्सी हो, इसे आप ऐसे ही नया बना सकते हो, बिल्कुल भी फेंकने की इसे ज़रूरत नहीं है। तो धीरे-धीरे इसका नीचे का जो बैक कवर है आपको निकालते जाना है, इसे ऐसे ही आपको फोल्ड कर लेना है। तो देखा आपने कितना आसान तरीका है। तो देखिए मुझे तो बहुत ज़्यादा शौक है ऐसी चीज़ें बनाने का। मैंने मेरे घर की पुरानी अलमीरा को एकदम नया लुक दिया था, पर उसकी video मैंने शूट नहीं की थी। तो देखिए इसे भी आपको किनारे पे मोड़ देना है। तो आप देख सकते हो ऊपर का मैंने अच्छी तरीके से इसे वॉलपेपर लगा लिया है। देखने से कितनी ज़्यादा ये सुंदर लग रही है। तो अब बारी है नीचे के पार्ट की, उसे आपको स्क्रू से निकाल लेना है, ये डिटैच हो जाता है। तो इसके नीचे के पार्ट को भी मैं यहाँ पे वॉलपेपर लगा लूँगी। आप चाहे तो इसे ऐसे भी रहने दे सकते हो। तो इसके मैं साइड के किनारे नहीं निकालूंगी, आप चाहे तो इसे निकाल भी सकते हो। तो देखिए इसके ऊपर भी मैं सेम वैसे ही वॉलपेपर लगा लूँगी। तो ये भी सेम तरीका रहेगा वॉलपेपर लगाने का। तो इसे आराम से आपको लगाना है, ऊपर से ऐसे आपको हाथों से प्रेस करते जाना है ताकि कहीं से भी ये थोड़ा सा खुरदरा ना हो। तो देखिए यहाँ पे भी मैंने लगा लिया है, इसकी साइड भी मैं लगा लूँगी। तो यहाँ पे आपको फिक्स कर देना है, सारे अटैचमेंट जो इसके हैं उसे आपको फिक्स कर लेना है। video अगर पसंद आए तो प्लीज़ ज़रूर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए एंड पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। सब्सक्राइब के बाजू में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिए। देखिए हमारी टेबल तो पूरी रेडी हो चुकी है, पर मैं इसका और एक कोट लगाने वाली हूँ ऊपर से, ताकि इसकी फिनिशिंग अच्छी तरीके से आ जाए। इस वॉलपेपर का लिंक और दूसरे भी वॉलपेपर का लिंक मैं आपको दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां पे जाके आप ज़रूर चेकआउट करें। तो देख सकते हो हमारी टेबल कितनी ज़्यादा सुंदर यहाँ पे लग रही है। अगर आपको video पसंद आए तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक जरूर कीजिए यानी कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिए।